आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा क्वेश्चन है the method of moving from particular example to generalization is, यानी कि कौन सी मेथड है जिसमें हम पहले एग्जाम्पल देते हैं फिर उसके बाद उसके रूल में जाते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन ने पूछा है। तो let's analyse options one by one. Option A deductive method, यानी कि ये मेथड का की है, Teaching की है, Teaching मेथड्स हैं। ठीक है, तो डिडक्टिव मेथड में क्या होता है पहले समझ लेते हैं, फिर हम इसको रिलेट कर पाएंगे क्वेश्चन से। डिडक्टिव मेथड में क्या होता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल क्लास में टीचर पढ़ा रही है संज्ञा यानी कि नाउन, तो टीचर उसकी डेफिनेशन ना दे ना दे के टीचर ये नहीं बताएगी पहले कि noun is a name of person, place और थिंग। टीचर पहले बताएगी फॉर एग्जाम्पल अपने क्लास के बच्चे को कंसिडर करके, रमेश you stand up, तो रमेश खड़ा हो जाएगा। फिर उससे बोलेंगे कि मैंने तुम्हारा जो नाम पुकारा यही नाउन है, यानी कि हम किसी को पुकारने के लिए जो भी शब्द का प्रयोग करते हैं वो नाउन कहलाता है। तो उन्होंने एग्जाम्पल पहले दिया उसको, उसके बाद उसको डेफिनेशन बताई। तो बेसिकली उन्होंने क्या किया, पहले एक एग्जाम्पल दिया फिर जनरलाइजेशन में गई, उसके रूल में गई। ठीक है, तो ये जो चीज़ है ये होती है डिडक्टिव मेथड में। बिल्कुल, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। ठीक है, क्योंकि इसमें पहले एग्जाम्पल दिया जाता है, एग्जाम्पल से बच्चा कॉम्प्रिहेंड कर लेता है, उसके बाद उसके रूल और जनरलाइजेशन में जाते हैं। ठीक है, तो ये एक प्रकार की Teaching मेथड है। ठीक है, तो हमारा जो आंसर है वो है option A deductive method. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।